Hi everyone, welcome back to the channel. My name is Ayushi and on this channel we create lot of videos on Delhi University, career options, scope of various courses, college reviews, experiences, basically my experiences, then college life and skills, earning money online and much more. So you might consider subscribing to this channel. अब इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, Top 10 Delhi University के Colleges के बारे में, किसके लिए? For Science Students. यानि कि जिसको भी Delhi University से एक Science Course करना है, एक Science Degree करनी है, उस केस में उन लोगों के लिए क्या Top Colleges है, Top 10 Colleges है, वो हम जानेंगे इसी वीडियो. But let's start करने से पहले हमारे पास यहां दो points हैं, जो कि बहुत important है बताना. Point No.1 is कि यह list specifically Science Courses के लिए ही बनाए गई है, और मैंने थोड़ी बद research करके, थोड़ा बद आप अपने experience के help से यह list create करी है, और यह सिर्फ specifically Science Courses के लिए है, अगर आप बाकी Courses के लिए देखोगे तो जरुरी नहीं है कि यह list same रहे, also यहां पर SRCC नहीं होने वाला है क्योंकि वो Science Courses offer नहीं करता है, okay, now coming on to the point No.2, which is कि arts और commerce के लिए भी, यानि कि अगर आप डली निवर्सिटी से कोई arts का course करना है, B&L, या फिर कोई commerce का course करना है, B&L, उस case में भी, यह जो top 10 colleges में बता No worries, अगर आप बाकी courses के भी हो, तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हो, and यह जो 10 colleges में बताने वाली हूं, यह literally, literally बहुत ज़दा famous है, अगर आप course भी consider नहीं करोगे, ना अगर आप course को भी preference नहीं दोगे, उस case में भी, आप सिफ college के लिए भी जा सकते हो, in colleges में, so without any further ado, so let's dive into the list, so number one in the list is, any guesses, okay, it is St. Stephens College, and यह obvious था, आपने जितनी भी वीडियो देख होंगे, जितनी भी लिस्ट देख होंगे, अभी ताक top 10 colleges की Delhi University की, उसमें यह number one ही रहा होगा, क्योंकि यह college सिफिक college नहीं है, यह a brand है, literally speaking, okay, and now coming to the second thing, which is कि यह लाय करता है, and this college is tagged as, or can be tagged as, the best college of Delhi University overall, सब कुछ हम consider करते हुए, इसको best college का tag दे देते हैं, and मैं ऐसे ही कुछ-कुछ colleges के लिए tags आगे प्रोवाइट करने वाली हूँ, so stick to the end. इसके साथ ही डाउटनेट पर चल रही है, इसके साथ ही डाउटनेट पर चल रही है, इसके साथ ही नमबर वन डेली ओनलाइन वीडियो क्लास वो भी English और Hindi मेडियम में, जहां पूरा course पड़ाया जा रहा है, तो आज ही जाकर इन course का पार्ट बनो, और डाउटनेट अप इ इसके सब्सक्राइब के अब बनो, इसके साथ ही जाकर साथ है, अब यह बी थोड़ा बट कामपस का आपका बाट यह वी थोड़ा है एक्सपेक्टेट होगा सफना ही लाएं दू कॉलेच के बारे में और इस कोलेच की स्पेशियालिटी यह है कि यह सारे टाइब के कोर्स करता है एंड उस केस में एक यह भी थोड़ा बड़ ब्रांड कह सकते हैं इसको क्योंकि लिटरली हर डुमेन में हर पारमीटर में सबसे उपर ही लाई कर रहा होता है अब यह है अब यह हमारे 9 कमपस में है और इसको हिंदू के साथ बहुत जाता है इसे इसको अमेशे बोलते हैं पहले हिंदू बोलते हैं फिर अठाज बोलते है तो यह वी अच्छा अच्छा कॉलेज है अड वही सीने हर पारमीटर में एक डम एक्सेलें और बहुत साले कोर् सब्सक्राइब तो में को लिस्ट यह रटी पड़ी है स्टीफिन्स हिंदू हंसराज बट जो नेक्स्ट कॉलेज है फोर्थ नंबर पे जो आ रहा है इस लिस्ट में वो थोड़ा सा हो सकता है आपके लिए एक्सपेक्टेट ना हो इट इस मिरांडा हाउस तो अब यह मैं अगें यह नौथ कैंपस में लाई करता है और इसके एक और स्पेशालिटी यह है कि यह ओनली ग्ल्स कॉलेज है अब तक जो भी मैंने कॉल्जेस बतायते है वो कोवेट थे यानि की कोवेडिकेशन थे नाव इसके लिए भी में एक ताग है वो है इसको मैंने बेस्ट गर् अगें काटेश्वा कॉलेज अगावें की अगें की यह स्पेशलिस थे क्योंकि मैं आगी आलम रह चुकि मैं आगी श्टूडन रहेच कि यह देखना अब यह लाई करता है मारे साउथ कैंपस में और जितने भी कॉल्जेस अभी तक हमने बताय वो सब लाई करते हैं अगें यहां की सांज पालिट एमेज़ और साइंस के लिए इसको स्पेशल मानते हैं ठीक है अब इसके लिग भी एक ताग है विच बेस्ट कोशेट कॉलेड कॉलेड ओफ साउथ काम्पस ठीक ही अगें मैंने सको बेस्ट कॉलेड सावध केमपस नहीं बोला क्योंकि अलेस है इसलिए है तो नाव मुवंग ओन the number 6 college इस करोरिमल college क्योंख थोड़ा से competition रहते है कि अजिन कि किस को पर रखे करोरिमल को पर रखें किरोरिमल को पर रखें और मेरें थोड़ी सी story है करोरिमल college के साथ जब मैं लिटरलि बहुत है कि मुझे किरोरिमल में ही एडमिशन चाहिए अपनी बैचलेर्स के टाइम पर उसकी स्टोरी में आप लोगों के साथ शेयर भी करी हुई है अब पीस वो जाकर देख लेना उसका लिंग आपको मिल जाएगा अब किरोरिमल कॉलेज भी हमारा नौथ कैंबस में लाए करता है अ काफी डीसेट माना जाता है और साइंस कोर्स भी अच्छे है और ओवराल भी अच्छा वालज है साथ वे नंबर पर हमारे पास है रामजिस कोलेज ये बी एक नौद कैंबस का कॉलेज है काफी अच्छा माना जाता है इस रुक्वार्ट इसको फोड़ा सा नीचे इसलिए क्योंकि वेंकी अपके मिरा अंडा हाउस ये दोना स्पेसिफिकले अपने साइंस कोर्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं इनकी फैकल्टी भी अमेजिंग है इन बाकी सब कुछ भी ओवराल बहुत अच्छा है इसलिए हम थोड़ा रामजिस को नीचे र इसलिस्ट में ये टॉप पर आता है लिट्रली बहुत उपर आ जाता है जित्ते भी ऐवी इस देली निवर्सिटी में जो की सिब गुल्स के लिए उस केस पे गार्गी कॉलेज आपका हमेशा सुनने को मिल जाएका अन कितने ही इसलिए लेड़ी शिराम कॉलेज फो विमन देन मिरान्दा हैं जीजस इन मेरी चॉल्ज एटलेज एंगार्गी कॉलेज ओन्ली इस देनोलिस्ट एलिस्ट में आ इस इसलिए ये पॉल्स कॉलेज अंड़ी इसलिए रिचारना नहीं नियू नियूप कॉलेज एंगें दनेन ये हमारा और ऑफ-कांपस कॉलेज है आपक के basis पर मैंने इसको रखा बाकी बाकी तो मुझे पता थे क्योंकि थोड़ा बहुत पता होता है बाट इसको भी फिर मैंने रख लिया लिस्ट में then moving on to the 10th college analysis which is the final one which is SGDB Khalsa college और ये हमारा North campus में लाइ करता है and again ये भी एक अच्छा college है तो बस यही थी हमारी list top 10 colleges key for science courses obviously Delhi University के and ये एक short and crisp video थी बस थोड़ा से बताने के लिए कि हाँ ये उपर के colleges कुछ कुछ science के लिए और किसी भी आपको course में जाना हो B.Sc Maths, B.Sc Stats, B.Sc Chemistry, B.Sc Physics, B.Sc B.Sc इसी किसी भी कोर्स में जाना हो तो आप प्लीज इस लिस्ट को देख लेना and बाकी प्लीज बताना की वीडियो कैसी लगी और सारी के सारे आपके जो suggestions है और वीडियो आइएस है प्लीज कोमें जोड़के जाना थोड़ी हेल्प मिलती है और वीडियो के आइडिया सोचने में थोड़ा हेल्प मिलती है Okay, so I'll see you in the next video till then keep watching my other videos थोड़ा प्रमोशन तो करना वनता है So, बाकी जिसे मैं हमेशा बोलती हूँ कि प्लेलिस्ट खोलो जाकर और फटाफ़चे अपने मद्दब की सारी वीडियो देख लो एक प्लेलिस्ट है डेली निवर्सिटी स्पेशल जो कि मुझे लगता है कि काफी साथ काम आने वाली है अगर आप भी एटमिशन ले रहे हो तो आपको सेकंड यर, फर्स्ट यर, थर्ड यर हमेशा हो काम आएगी और सेकंड प्लेलिस्ट है स्टूदें स्पेशन सेक्शन वो भी काफी हल्फल रहेगी और उसके इलाबा एक सीरीज है आयोशी अंसर सीरीज आइकिस उसमें थोड़े बाद ना कॉमन डाउच और छोटे-छोटे जो हमारे क्वेरीज होती है वो मैंने सॉल्फ करी हुई है और फूर्थ प्लेलिस्ट आइवुड सुझेस्ट कि जाके थट्टी डेश चानल चालेंज वाली प्लेलिस्ट देख लो उसमें काफी जादा आपको relevant और आपसे related content मिलेगा जो कि I think कि आपको अभी जाना इस point पे जाना बहुत जादा जरूरी है सो बस इतना ही था आज के वीडियो में मिलते हैं किसी और वीडियो में तिल देन Keep watching, Bye